Welcome back everyone, welcome to civil services study practice set number 132 पर आज UPPSC के लिए प्रैक्टिस करेंगे। इसमें हम Current Affairs के प्रश्नों पर। Telegram चैनल से जुड़ जाएगा Civil Services Study के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है लेटेस्ट टेस्ट का नोटिफिकेशन पाने के लिए। इस टेस्ट सीरीज की प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 132 तक पहुँच सकते हैं। देखिए जितने भी स्टूडेंट UKPSC PCS वाले हैं वो भी साथ साथ प्रैक्टिस करते रहिएगा। और ये जो सीरीज़ चल रही है इसका पीडीएफ विद एक्सप्लेनेशन के साथ, ठीक है, 15 टेस्ट है उसमें आप उसको परचेज कर सकते हो। एक टेस्ट में 150 प्रश्न है, ठीक वैसे ही जैसे एग्जाम में आते हैं, ठीक है। और इनकी संख्या ऊपर भी जा सकती है, 15 से प्रोवाइड कराते रहेंगे जब तक एग्जाम नहीं होता है। और उसके साथ UKPSC की पीडीएफ विद एक्सप्लेनेशन भी, ठीक है, उसी ग्रुप में डाल दी गई है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर है, उस पर कॉल या WhatsApp करके इसको आप खरीद सकते हो। पहला प्रश्न है, शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है कब? इंटरनेशनल विमेन डे मनाया जाता है 8 मार्च को, तो इसको तो एलिमिनेट कर दीजिए। 1 मार्च को मनाया जाता है शून्य भेदभाव दिवस। तो संयुक्त राष्ट्र एड्स कार्यक्रम द्वारा हर साल 1 मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है। इसे पहली बार वर्ष 2014 में मनाया गया था। इसे एड्स कार्यक्रम से जोड़ा जा रहा है क्योंकि संयुक्त राष्ट्र का मानना है कि एड्स को मिटाने के लिए महिलाओं के साथ होने वाले भेदभाव से लड़ना महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। स्टेटमेंट वाला प्रश्न है, बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। भाषा प्रमाण पत्र शैली अभियान शिक्षा मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है और यह जो अभियान है वो एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना को बढ़ावा देता है। बिल्कुल ये करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। तो भाषा प्रमाण पत्र सेल्फी अभियान जो है शिक्षा मंत्रालय द्वारा बहुभाषावाद को बढ़ावा देने और सांस्कृतिक विविधता को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से शुरू किया गया है ताकि एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना को बढ़ावा दिया जा सके। तो विकल्प सी सही है, सी सी। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। पूसा वैभव निम्नलिखित में से किसकी एक किस्म है, बताइए तो जरा। तो पूसा वैभव जो किस्म है वो है ब्रिंजल की, ठीक है, बैंगन की किस्म है। देखिए केंद्रीय कृषि मंत्री जो हैं नरेंद्र सिंह तोमर, उन्होंने 11 फरवरी 2022 को आईसीएआर भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान दिल्ली के 60वें दीक्षांत समारोह को संबोधित किया और उन्होंने इस अवसर पर फलों एवं सब्जियों की 6 किस्मों को राष्ट्र को समर्पित किया है, जिनमें आम की 2 किस्में हैं, पूसा लालिमा और पूसा श्रेष्ठ, बैंगन की किस्में पूसा वैभव, पालक की किस्में पूसा विलायती पालक, ककड़ी की किस्में पूसा गाइनोसियस, कुकुम्बर हाइब्रिड 18 और गुलाब की किस्में पूसा अल्पना। इनको याद रखिए, एग्रीकल्चर से संबंधित 3 से 4 प्रश्न UPPSC में पूछ लिए जाते हैं।
लस्सा फीवर आमतौर पर किसके द्वारा फैलता है? बंदर, कुत्ता, चूहा, मच्छर। लस्सा बुखार ये फैलता है चूहों के द्वारा। तो लस्सा बुखार पैदा करने वाला जो वायरस है पश्चिमी अफ्रीका में पाया जाता है और पहली बार इसे वर्ष 1969 में नाइजीरिया के लासा में खोजा गया था। यह बुखार चूहों द्वारा फैलता है और यह मुख्य रूप से Sierra Leone, Liberia, Guinea, Nigeria सहित पश्चिमी अफ्रीका के देशों में पाया जाता है। लस्सा बुखार स्थानिक है यहाँ का और मेटोमिस चूहों में घातक लस्सा वायरस फैलाने की क्षमता होती है, ठीक है, मेटोमिस रैट में। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। जल शक्ति मंत्रालय द्वारा आयोजित राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में जल संरक्षण प्रयासों के लिए किस प्रदेश को प्रथम पुरस्कार दिया गया? उत्तर प्रदेश। तो जल शक्ति मंत्रालय द्वारा आयोजित राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में जल संरक्षण के प्रयासों के लिए उत्तर प्रदेश को प्रथम पुरस्कार दिया गया। सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में राजस्थान और तमिलनाडु को क्रमशः दूसरा और तीसरा स्थान मिला है। तो पहले पर है उत्तर प्रदेश, दूसरे पर राजस्थान, तीसरे पर तमिलनाडु। कब मनाया जाता है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस? सभी को पता होगा राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है 28 फरवरी को। तो चंद्रशेखर वेंकट रमन द्वारा रमन प्रभाव की खोज करने की स्मृति में हर साल 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस यानी नेशनल साइंस डे एनएसडी के रूप में मनाया जाता है। और वेंकट रमन को उनके इस कार्य के लिए वर्ष 1930 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और पहली बार राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया गया? उन्नीस सौ सतासी को। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। हाल ही में निम्नलिखित में से कौन सा देश साइक्लोन इमनाती की चपेट में आया? चक्रवात इमनाती की चपेट में कौन सा देश आया? मेडागास्कर। नेपाल को तो वैसे ही एलिमिनेट कर दीजिए, लैंड लॉक्ड है। तो हाल ही में मेडागास्कर में चक्रवात इमनाती आया। मेडागास्कर इससे पूर्व चक्रवात वत्सीराय नामक एक तूफान के प्रभाव से उभरा है, जिसमें सौ से अधिक लोग मारे गए। एक आइलैंड है स्नेक आइलैंड या जमीनी द्वीप, कहाँ स्थित है ये? यह है यूक्रेन में। तो स्नेक आइलैंड जिसे सरपेंट आइलैंड या जमीनी द्वीप के रूप में भी जाना जाता है, यूक्रेन से संबंधित एक द्वीप है जो डेन्यूब डेल्टा के निकट काला सागर में स्थित है। यह यूक्रेन के क्षेत्रीय जल के परिसीमन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। ओशियंस 2022 सम्मेलन की मेजबानी किस देश द्वारा की गई है? भारत ने की है। तो Indian Institute of Technology Madras Research Park और National Institute of Ocean Technology द्वारा संयुक्त रूप से भारत में पहली बार ओशियन 2022 सम्मेलन की मेजबानी की गई। यह वैश्विक समुद्री शोधकर्ताओं का एक द्विवार्षिक कार्यक्रम है। कोआला मुख्य रूप से किस देश में पाए जाते हैं? अभी ऑस्ट्रेलिया में आग लगी थी, ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में बहुत सारे, ठीक है, वहाँ के जीव जंतु पेड़ पौधे जलकर भस्म हो गए। तो ऑस्ट्रेलिया तो हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ने आधिकारिक तौर पर कोआला का जो है एंडेंजर्ड प्रजाति के रूप में घोषित किया है और कोआला ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में वृक्षों पर रहने वाला एक दुर्लभ प्रजाति का प्राणी है, कोआला। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस टाइगर रिजर्व को मयूरभंज एलिफेंट रिजर्व के रूप में भी जाना जाता है? मयूरभंज एलिफेंट रिजर्व के रूप में जाना जाता है कौन सा tiger reserve? Simlipal tiger reserve. कहाँ पर है ये? उड़ीसा में। तो उड़ीसा स्थित सिमलीपाल टाइगर रिजर्व सिमलीपाल कुलडीहा हदगढ़ हाथी रिजर्व का हिस्सा है, जिसे मयूरभंज एलिफेंट रिजर्व के नाम से जाना जाता है। चैंपियंस पोर्टल किस मंत्रालय के अधीन है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय नहीं है, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय नहीं है, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय नहीं है, यह है सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय, ऑप्शन नंबर डी। तो भारत के प्रधानमंत्री द्वारा 1 जून 2020 को सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यमों यानी एमएसएमई की समस्याओं के समाधान करने हेतु चैंपियंस नामक एक पोर्टल लॉन्च किया। यह जो पोर्टल है वो एमएसएमई मंत्रालय की ओर से तैयार किया गया है। भाषण चार द्वीप स्थित है कहाँ पर? बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी में। तो भाषण चार द्वीप को थेगार चार द्वीप या फिर चार पिया के रूप में भी जाना जाता है। यह बंगाल की खाड़ी में स्थित है और इस द्वीप का निर्माण लगभग 20 साल पहले मेघना नदी के मुहाने पर गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना के गाद से हुआ था, जो कि हाल ही में यानी वर्ष 2006 तक समुद्र की सतह से ऊपर आ गया। बांग्लादेश ने भीड़ भाड़ वाले सीमा शिविरों से दबाव कम करने के लिए रोहिंग्या शरणार्थियों को इस द्वीप में पुनर्वासित किया है। पिछले तीन सालों से ये भाषण चार द्वीप जो है वो न्यूज़ में बना रहता है। बाकू शहर किस सागर को स्पर्श करता है? बाकू कैस्पियन सागर को। तो बाकू जो है अजरबैजान की कैपिटल है। यह कैस्पियन सागर के तट पर स्थित एक प्राचीन शहर है। अजरबैजान काकेशस पर्वत के दक्षिणी किनारों पर स्थित है और यह उत्तर में रूस, पूरब में कैस्पियन सागर, दक्षिण में ईरान, पश्चिम में आर्मेनिया और उत्तर पश्चिम में जॉर्जिया से घिरा है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष कितने देशों का संगठन है? 190। तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष 190 देशों का संगठन है जो वैश्विक मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देने, वित्त स्थिरता का सुरक्षित करने, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को सुविधाजनक बनाने, उच्च रोजगार, सतत आर्थिक विकास को बढ़ावा देने तथा दुनिया भर में गरीबी को कम करने के लिए काम करता है। तो ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए ना इसका आंसर, क्योंकि सी में 190 लिखा है, बी में नहीं।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। व्लादिवोस्तोक शहर किस देश में स्थित है? व्लादिवोस्तोक सिटी रूस में। तो व्लादिवोस्तोक रूस के सुदूर पूर्व में स्थित एक शहर है। व्लादिवोस्तोक रूस के प्रशांत तट पर सबसे बड़ा बंदरगाह है। इसके अलावा यह प्रसिद्ध ट्रांस साइबेरियन रेलवे, जो कि रूस के सुदूर पूर्व को रूस की राजधानी मॉस्को और पश्चिम में यूरोप के देशों को जोड़ता है, का अंतिम स्टेशन भी है। एक योजना है खेल नर्सरी योजना 2022-23 का शुभारंभ किस राज्य की सरकार द्वारा किया गया? हरियाणा। तो 16 दिसंबर 2021 को हरियाणा के युवा मामले और खेल मंत्रालय द्वारा खेल नर्सरी योजना का शुभारंभ किया गया। इस योजना के माध्यम से राज्य सरकार खेलों को बढ़ावा देगी। इसके तहत सरकारी निजी शिक्षण संस्थानों और निजी खेल संस्थानों में खेल नर्सरी शुरू किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 पर आ जाइए। हाल ही में एंटोनियो कोस्टा किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में पुनर्निर्वाचित हुए? एंटोनियो कोस्टा, पुर्तगाल। तो जनवरी 2022 में एंटोनियो कोस्टा पुर्तगाल के प्रधानमंत्री के रूप में पुनर्निर्वाचित हुए। वह वर्ष 2015 में पहली बार प्रधानमंत्री बने थे। एक पुस्तक है, उस पुस्तक का नाम है कमला हैरिस फेनोमिनल विमेन। किसने लिखी है ये? ये लिखी है Chidanand Rajghatta, option number D. तो पुस्तक कमला हैरिस फेनोमिनल विमेन का प्रकाशन जो है हार्पर कॉलिन इंडिया के द्वारा किया गया है और इस पुस्तक के लेखक हैं प्रसिद्ध पत्रकार और लेखक चिदानंद राजघट्टा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अंतिम प्रश्न है ये, किसान ड्रोन किस कंपनी की पहल है? किसान ड्रोन है किसकी? Garud aerospace private limited, option number B. तो 18 फरवरी 2022 को भारत के प्रधानमंत्री ने किसानों की मदद करने के लिए किसान ड्रोन का उद्घाटन किया। गरुड़ एरोस्पेस ने अगले दो वर्षों में मेक इन इंडिया के तहत एक लाख ड्रोन निर्माण का लक्ष्य रखा है। ठीक है, चेन्नई में है ये। तो 20 प्रश्न थे करंट से रिलेटेड, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। ठीक है, इस सीरीज़ को आप 149 में परचेज कर सकते हो, जिसमें 15 प्लस टेस्ट हैं, एक प्रश्न में 150 प्रश्न हैं। प्रश्नों की प्रकृति वैसी है जैसे एग्जाम में पूछी जाती है। ठीक है, धन्यवाद। और सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है।